समाजशास्त्र क्या है? What is sociology? समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र क्या है? समाजशास्त्र की परिभाषा क्या है? तो आज हम इन सभी टॉपिक के बारे में डिटेल में बात करेंगे, इसलिए वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल edupur में। चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। समाजशास्त्र, जैसे कि नाम से ही पता चल जाता है कि समाज का शास्त्र, यानी वो शास्त्र हमारे चारों ओर है, उसकी व्याख्या करता हो, उसकी परिभाषा करता हो या उसके बारे में जानता हो। आ, मैंने कई वीडियोस में ये क्लियर करके बताया है कि समाज क्या है और शास्त्र क्या है। समाज वो है जो हमारे चारों ओर है, जिन रिश्तों के बीच में, जिन लोगों के बीच में हम रह रहे हैं, वो सब कुछ हमारा समाज है। चाहे परिवार हो, चाहे दोस्त हो, चाहे रिश्तेदार हो, ये सब कुछ हमारा समाज है। इसके साथ साथ शास्त्र वो चीज़ होती है जिसमें किसी चीज़ के बारे में डीपली बात किया जाए या फिर जो उसकी तह तक जाकर बात करें। तो बेसिकली समाजशास्त्र समाज से रिलेटेड टॉपिक्स कह लीजिए या फिर बिंदुओं पर बातें करता है, उनकी स्थिति परिस्थिति को जानता है, समझता है और व्यक्ति के व्यवहार, उसकी प्रक्रिया, इन सब का अध्ययन करता है। तो इन सभी का अध्ययन किस कहाँ किया जाता है? समाजशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है। समाजशास्त्र सोशियोलॉजी का अंग्रेजी रूपांतरण है। समाजशास्त्र को अंग्रेजी में सोशियोलॉजी कहा जाता है, जो कि सोशियो प्लस लॉजी दो शब्दों से मिलकर बना है। तो समाजशास्त्र वो शिक्षा है जो समाज, सामाजिक व्यवहार, समाज की संरचना यानी स्ट्रक्चर, समाज के विभिन्न पहलू, इन सभी का अध्ययन करती है। मतलब कि समाजशास्त्र ऐसी शिक्षा है जो समाज के व्यवहार, उसकी संरचना और जो भी पहलू हैं जो हमारे से रिलेटेड है, इन सभी का अध्ययन करती है। और ये विज्ञान भी है जो मानव समाज की संरचना, संगठन, व्यवहार, अभिवृद्धि, परिवर्तन, इन सबको समझने का भी प्रयास करती है। यानी एक तरफ तो ये हमारे सामाजिक व्यवहार, हमारी संरचना, इन सभी पहलुओं को समझने का अध्ययन करती है। दूसरी तरफ ये वैज्ञानिक रूप से हमारे संगठन, हमारी अभिवृद्धि, हमारे परिवर्तन, इन सबको समझने का भी प्रयास करती है। तो समाजशास्त्र या सोशियोलॉजी समाज और उसके मेंबर्स के बिहेवियर, इंट्रैक्शन और सोसाइटी के स्ट्रक्चर को स्टडी करता है और ये डिसिप्लिन सोसाइटी के वेरियस एस्पेक्ट को समझने और एनालाइज करने में भी हेल्प आउट करता है। तो अब बात करते हैं समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र के बारे में कि समाजशास्त्र का मतलब विषय क्षेत्र यानी कि उसको रीड करने का, एनालाइज करने का क्या-क्या एरिया है। बेसिकली विषय क्षेत्र उस चीज़ को कहते हैं जहाँ तक हमारी बाउंड्रीज हो, जहाँ तक हमें लर्न करने का, समझने का लाइसेंस मिला हो या फिर जो हमारा एरिया हो। तो विषय क्षेत्र क्या है इसके बारे में हम बात करेंगे। तो समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र में यदि हम बात करें तो वही चीज़ें आती है जो हमारे समाज से रिलेटेड हो, जैसे कि हमारे रिलेशनशिप है, हमारी विकास की दर है, हमारी समृद्धि है, हमारे लोग हैं या फिर हमारा व्यवहार है, ये सब कुछ इसके विषय क्षेत्र में आता है, क्योंकि समाजशास्त्र वो शिक्षा है जो इन सभी का अध्ययन करती है। तो समाजशास्त्र के क्षेत्र में सामाजिक व्यवस्था, परिवार, सामाजिक समस्याएं, राजनीति, आर्थिक व्यवस्था, धर्म और संस्कृति जैसे कई विषय शामिल होते हैं। ये विषय लोगों के व्यवहार, उनके रिश्ते और सामाजिक समृद्धि को समझने में भी मदद। और इसमें क्या होता है कि सामाजिक समस्याएँ, परिवार, राजनीति, आर्थिक व्यवस्था, धर्म और संस्कृति जैसे विषय शामिल होते हैं। और ये शास्त्र लोगों के जीवन में बहुत सारे पहलू जो होते हैं उनको मतलब उनको समझता है और उनकी समझ को ध्यान में रखते हुए इस तरह से उन्हें शिक्षा प्रदान करता है कि हम अपने समाज को, उसकी सामाजिक संरचना को समझ सकें और इसमें समाज में होने वाले परिवर्तन, सामाजिक समस्याएँ, समस्याओं के कारण और उनका समाधान भी शामिल होता है। यानी कि हम जब समाजशास्त्र इन एरियाज़ को रीड करता है, इनका एनालाइज करता है और जो रिजल्ट्स मिलते हैं उनके अकॉर्डिंग हमें पता चलता है कि जो हमारी समस्याएँ हो रही है उनका कारण क्या है और उन समस्या को दूर करने के उपाय क्या हो सकते हैं। तो इस तरह से समाजशास्त्र के कई सारे क्षेत्र हैं जिनमें सामाजिक व्यवस्था, परिवार, सामाजिक समस्याएँ, राजनीति, आर्थिक व्यवस्था, ये सभी शामिल हैं। यदि समाजशास्त्र के रूप में सामाजिक व्यवस्था की बात करें तो समाजशास्त्र सामाजिक व्यवस्था को समझने की कोशिश करता है और ये व्यवस्था समाज में व्यक्ति, उसके समाज, उसके समाज के भिन्न हिस्सों को समझने, मतलब उन हिस्सों के बीच में जो रिश्ता है उनको परखने का काम करता है। इसमें क्या होता है कि समाज के कुछ प्रमुख अंग जैसे कि परिवार, शिक्षा, सामाजिक वर्गीकरण और सामाजिक संरचना का अध्ययन भी किया जाता है। तो सामाजिक व्यवस्था का अध्ययन समाज में रूपांतरित होने वाले, बदलने वाले या बदलाव को समझने और सामाजिक समृद्धि को बढ़ाने के लिए भी महत्वपूर्ण है। यानी बेसिकली सामाजिक व्यवस्था समाज में जो होने वाले परिवर्तन है, उनमें जो चेंजेस आ रहे हैं, इनका रीड करता है, इनको समझने की जो कैपेबिलिटी वो प्रदान करता है। तो समाजशास्त्र में लोगों के व्यवहार का अध्ययन व्यापक रूप से किया जाता है। यानी सबसे पहले उसके क्या व्यवहार है, कैसा उसका बिहेवियर है, किसके साथ कैसा है, तो इसका अध्ययन किया जाता है। फिर ये व्यवहार उनके सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश, उनके पारिवारिक मूल्य, उनकी शिक्षा और सामाजिक प्रभाव पर भी आधारित होते हैं। यानी कि आपको किस तरह से आपको किस तरह से सिखाया गया है, किस तरह से आपको शिक्षा दी गई है, आपके क्या पारिवारिक मूल्य है और आपकी क्या संस्कृति है, आपके जेस्चर से पता चलती है। यानी कि आप जिस तरह से समाज में व्यवहार करेंगे, आपकी परवरिश, आपकी संस्कृति उससे झलकेगी। अगर आप अच्छे वे में, पोलाइट वे में लोगों से बात करते हैं, आपका जेस्चर, आपका बिहेवियर बहुत अच्छा है, तो ये बताता है कि आप बहुत अच्छे घर से हैं। तो इस तरह से सामाजिक व्यवहार, समाजशास्त्र में लोगों के व्यवहार, उनके व्यापक रूप, इन सभी का अध्ययन करता है और ये बताता है कि उनकी शिक्षा, उनकी संस्कृति कैसी या फिर उनका आ, मतलब कि जो बैकग्राउंड है वो किस तरह से है। तो लोगों के व्यवहार का अध्ययन सामाजिक संकेतों, व्यक्तित्व विकास और सामाजिक संरचना के माध्यम से उनके व्यवहार को समझने की कोशिश करता है।
और ये व्यवहार समाज में प्रभावित होने वाले परिवर्तन और उनके संबंधों को भी व्यक्त करता है, यानी बताता है कि उनके संबंध किस तरह से किस तरह से बदल रहे हैं, इन सब का भी अध्ययन करता है। है सामाजिक व्यवहार। समाजशास्त्र में लोगों के व्यवहार का अध्ययन व्यापक रूप से किया जाता है, यानी सबसे पहले उसके क्या व्यवहार है, कैसा उसका बिहेवियर है, किसके साथ कैसा है, तो इसका अध्ययन किया जाता है। फिर ये व्यवहार उनके सामाजिक और सांस्कृतिक परिवेश, उनके पारिवारिक मूल्य, उनकी शिक्षा और सामाजिक प्रभाव पर भी आधारित होते हैं। यानी कि आपको किस तरह से आपको किस तरह से सिखाया गया है, किस तरह से आपको शिक्षा दी गई है, आपकी क्या पारिवारिक मूल्य है और आपकी क्या संस्कृति है, आपके जेस्चर से पता चलती है। यानी कि आप जिस तरह से समाज में व्यवहार करेंगे, आपकी परवरिश, आपकी संस्कृति उससे झलकेगी। अगर आप अच्छे वे में, पोलाइट वे में लोगों से बात करते हैं, आपका जेस्चर, आपका बिहेवियर बहुत अच्छा है, तो ये बताता है कि आप बहुत अच्छे घर से हैं। तो इस तरह से सामाजिक व्यवहार, समाजशास्त्र में लोगों के व्यवहार, उनके व्यापक रूप, इन सभी का अध्ययन करता है और ये बताता है कि उनकी शिक्षा, उनकी संस्कृति कैसी या फिर उनका आ, मतलब कि जो बैकग्राउंड है वो किस तरह से है। तो लोगों के व्यवहार का अध्ययन सामाजिक संकेतों, व्यक्तित्व विकास और सामाजिक संरचना के माध्यम से उनके व्यवहार को समझने की कोशिश करता है। और ये व्यवहार समाज में प्रभावित होने वाले परिवर्तन और उनके संबंधों को भी व्यक्त करता है, यानी बताता है कि उनके संबंध किस तरह से किस तरह से बदल रहे हैं, इन सब का भी अध्ययन करता है। नेक्स्ट है सामाजिक व्यवस्था। तो सामाजिक व्यवस्था भी सामाजिक समाजशास्त्र के क्षेत्र का एक महत्वपूर्ण अंग है। सामाजिक समस्या आ, सम, या फिर सामाजिक समस्याएँ समाजशास्त्र का एक महत्वपूर्ण हिस्सा इसलिए क्योंकि ये सामाजिक समस्याएँ विशेष रूप से समाज में जो व्यवहारिक, आर्थिक, राजनीतिक या फिर सामाजिक परिवर्तन से जुड़ी होती हैं, जैसे कि सामाजिक वर्गीकरण, भ्रष्टाचार, सामाजिक असमानता, बेरोजगारी और अनेक अन्य समस्याएँ। इन समस्याओं का अध्ययन करके समाजशास्त्र सामाजिक परिवर्तन यानी इनके चेंजेस और सामाजिक सुधार के लिए नीतियाँ और समाधान प्रस्तावित भी करता है, उन्हें क्या है कि समाधान भी देता है इन प्रॉब्लम्स को रीड करके, और इससे सामाजिक समृद्धि और सामाजिक न्याय की दिशा में सुधार भी किया जा सकता है। यानी कि सामाजिक समस्याएँ समाजशास्त्र के प्रोस्पेक्टिव से अगर चेंज की जाए तो उसमें बहुत ज़्यादा चेंजेस आ सकते हैं। नेक्स्ट है परिवार। तो सामाजिक यानी समाजशास्त्र के विषय क्षेत्र में सबसे अहम अगर कोई इकाई है, यूनिट है, तो वो है परिवार। यानी परिवार से संबंधित जो भी पहलू है उनका अध्ययन भी समाजशास्त्र के अंतर्गत किया जाता है, चाहे उनके रिश्ते हो, चाहे उनकी संस्कृति, उन सभी का अध्ययन समाजशास्त्र में किया जाता है। तो परिवार समाजशास्त्र में एक महत्वपूर्ण विषय है। ये परिवार के बंधन, संबंध और उसके भीतर के व्यवहार को समझने का प्रयास करता है। इसमें परिवार के सदस्यों के बीच के रिश्ते, मतलब किस तरह से रिश्ते अच्छे हैं कि ख़राब हैं, उनका व्यवहार कैसा है अपने बड़ों के साथ, अपने छोटों के साथ, उनमें किस तरह की शिक्षा है, किस तरह की संस्कृति है और संस्कार का महत्व भी क्या है। तो परिवार समाज में मूल भावनाओं और संस्कृति के संस्कृति के निर्माण में भी एक प्रतिष्ठित स्थान रखता है। समाजशास्त्र परिवार के रूप, व्यवस्था और उसके प्रभावों को समझने में भी मदद प्रोवाइड करता है। यानी बेसिकली समाजशास्त्र का विषय क्षेत्र में अगर परिवार की इकाई की बात करें तो समाजशास्त्र परिवार के जो रूप है, उनकी व्यवस्था है, उनके सदस्यों के बीच कैसे संबंध है, इन सबको समझने में मदद करता है। नेक्स्ट है राजनीति। तो राजनीति समाजशास्त्र के एक मुख्य विषय है जो सरकार, शासन और सामाजिक तंत्रों के अध्ययन पर केंद्रित होता है। यानी समाजशास्त्र मुख्य केंद्र, मुख्य विषय इसलिए है कि समाजशास्त्र समाज में समाज को चलाने वाली सरकार, वहाँ का शासन कैसा है, वहाँ के शासन तंत्र कैसे हैं, इन सब का अध्ययन का मुख्य बिंदु राजनीति है। ये व्यवस्था सत्ता, राजनीतिक दलों की भूमिका और नागरिक समानता जैसे विषयों को शामिल भी करता है। साथ ही समाजशास्त्र राजनीति के अध्ययन से समाज में जो भी टकराव, जो भी राजनीतिक विचार, जो भी धारणाएं, इन सब का जो प्रभाव होता है और जो सामाजिक व्यवस्था में परिवर्तन होते हैं, इन सबको समझने का प्रयास समाजशास्त्र के द्वारा किया जाता है। तो राजनीति का अध्ययन सामाजिक न्याय, सशक्तिकरण और सामाजिक समृद्धि के लिए महत्वपूर्ण नीतियों का विकास भी करता है। यानी समाजशास्त्र राजनीति के लिए बहुत सारी नीतियाँ भी प्रोवाइड करता है कि शासन व्यवस्था किस तरह से चलनी चाहिए और किस तरह से चल रही है। नेक्स्ट है आर्थिक व्यवस्था। यदि आर्थिक व्यवस्था की बात करें तो आर्थिक व्यवस्था समाजशास्त्र भी एक महत्वपूर्ण विषय है। क्यों? क्योंकि आर्थिक कंडीशन जितना अच्छी होगी, जितना ज़्यादा अच्छी होगी, वो समाज उतना ज़्यादा डेवलप होगा। क्यों? क्योंकि जब आर्थिक स्थिति अच्छी है, इसका मतलब है कि रोज़गार है। जब रोज़गार है तो वहाँ की आर्थिक व्यवस्था, आर्थिक स्थिति अपने आप अच्छी होगी। जब आर्थिक स्थिति अच्छी होगी तो समाज में रहने वाले लोगों का जीवन, रहन सहन, ये सब कुछ काफ़ी अच्छा और उच्च स्तर होगा। तो आर्थिक व्यवस्था समाजशास्त्र में एक महत्वपूर्ण विषय है जो आर्थिक समस्याओं, व्यावसायिक प्रक्रियाओं, संपत्ति विभाग और आर्थिक समृद्धि पर आधारित होता है। इसमें आर्थिक व्यवस्था के प्रभाव, आर्थिक नीतियाँ, व्यावसायिक विकास और सामाजिक आर्थिक संरचना का भी अध्ययन होता है। तो समाजशास्त्र के अंतर्गत आर्थिक व्यवस्था का अध्ययन समाज में आर्थिक समस्याओं के कारण, उसके समाधान और सामाजिक न्याय के लिए दिशा में सुधार के लिए नीतियों की रचना करता है। यानी बेसिकली समाजशास्त्र इनके लिए नीतियाँ बनाता है और किस तरह से हमें अपनी आर्थिक व्यवस्था को ऊंचा करना है, किस तरह से अपना रहन सहन ऊंचा करना है, किस तरह से समाज को डेवलप करना है, इनके लिए भी नीति बनाता है। नेक्स्ट है धर्म। धर्म भी समाजशास्त्र की एक बहुत ही महत्वपूर्ण इकाई है। धर्म समाजशास्त्र में एक मुख्य विषय है जो व्यक्ति के व्यवहार, सामाजिक और सांस्कृतिक मूल्य तथा समाज के नियमों पर आधारित होता है, क्योंकि व्यक्ति अपने धर्म से रिलेटेड ही सांस्कृतिक मूल्य बनाता है। समाजशास्त्र धर्म के प्रति लोगों के विचार, उनके व्यवहार और समाज में सामाजिक और सांस्कृतिक सचेतना को समझने का प्रयास करता है। साथ ही समाजशास्त्र धर्म का अध्ययन सामाजिक समृद्धि, सामाजिक एकता और व्यक्ति की आध्यात्मिकता को समझने में भी मदद करता है। इस तरह से समाजशास्त्र धर्म के रूप, उसकी व्यवस्था और उसके प्रभावों को समझने में भी सहायक होता है। नेक्स्ट और लास्ट विषय क्षेत्र है संस्कृति। तो संस्कृति समाजशास्त्र में एक विशेष महत्वपूर्ण विषय है जो सामाजिक संस्कृति और संस्कृति के विविध पक्षों को समझने पर आधारित होता है। इसमें क्या होता है कि भाषा, जो कला, साहित्य, यानी जो भी संस्कृति से जुड़े हैं, सांस्कृतिक परंपरा, रीति रिवाज और सामाजिक प्रतीक, इन सब का अध्ययन समाजशास्त्र के अंतर्गत होता है। और समाजशास्त्र संस्कृति का अध्ययन करके उसके मूल्य, उसके विचार, सामाजिक प्रभाव और मतलब इन प्रभावों को समझने की कोशिश भी समाजशास्त्र करता है।
संस्कृति के अध्ययन से हम समाज के मूल विचार और व्यवहारिकता को समझ सकते हैं। इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि समाजशास्त्र समाज की व्यवस्था, पारिवारिक संबंध, सामाजिक समस्याएं, राजनीति, आर्थिक व्यवस्था, धर्म, संस्कृति, इन सभी इन सभी जो विषय क्षेत्र हैं इनके बारे में डीपली डीपली नॉलेज इकट्ठा करता है, डीपली एनालाइज करता है और जो भी समस्याएं उत्पन्न होती है उनके कारण को जानता है तथा उन्हें समाधान प्रदान करता है। इवन इनकी प्रकृति को भी समझने का प्रयास करता है, इनके लिए पॉलिसीज़ बनाता है और इन विषय क्षेत्र को उनके मूल्य, उनकी प्रतिक्रिया, उनका रीति रिवाज क्या है, सबको जानने के लिए भी हेल्प करता है। तो इस तरह से समाजशास्त्र एक ऐसा विषय है जो समाज के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन करता है और उन पहलुओं का अध्ययन करके उन्हें समझने की जो कैपेबिलिटी है, जो समझ है, वो भी प्रदान करता है। तो दोस्तों ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से हिट कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना खूब ख्याल रखिएगा और नेक्स्ट वीडियो के लिए टॉपिक कमेंट कर दीजिएगा आपको किस टॉपिक पे वीडियो चाहिए। Okay, bye bye.